असलाम लेकूम वाइलकिम चू कंपेटिटिव एक्सेम कोचिंग चैनल हमारे चैनल पर औरेड़ी एसफ के पांच साला पास पेपर और एसफ के 2022 के तमाम पेपर्स एसफ की हर पोस्ट के अप्लोड कर दिये गे हैं अगर आपने वो नहीं देखे तो उसका लिंक आपको पिन कुमेंट में भी मिल जाएगा और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा आज सम अपना 2021 का एसफ का पास पेपर कॉर्पुरल का डिस्क्स करने जा रहे हैं जिसमें फर्स्ट क्वेशन है दी क्रांट प्रेजिडेंट ओफ तुर्की इस तुर्की के क्रांट सदर मजूदा सदर का नाम क्या है तो इसमें से कॉरेक्ट आप्शन है डी नेक्स्ट कोशन है बॉंबई वास सेपरेटिट फ्रॉम सिंद इन विच एर ठीक है बॉंबई को सिंद से किस साल अलग किया गया तो प्रेक्ट आंसर है बी 1936 जी नेक्स्ट कोशन है है बड़ पास का बुलंतरीन मकाम कौन सा है ठीक है तो इसमें कॉरेक्ट आंसर है आप्शन E लंडी कोटाल ठीक है नेक्स्ट कोशन है पाकिस्तान की कौमी इसमली के कितने अरकान है तो कॉरेक्ट आ उप्शन है यहां गलत है कॉरेक्ट आ उप्शन है B clam 36336, ठीक है फूर इस दी करांच जिस्टीस ओफ जीबी जीबी कह रहे है गिलग बलतेस्तान को तो गिलगत बलतेस्तान का करांच जिस्टीस कौन सा है ठीक है तो कॉरेक्ट आ उप्शन है E जस्टीस वजीर शकील एहमद she dash working in a factory since 2007 ठीक है यहां पर correct option क्या है option B she has been working in a factory since 2007 ठीक है पाकिस्तान का नाम किस ने तज्वीज किया तो यहां correct answer है option A चोदरी रह्मत अली Next question है Fuzzle attends a wedding party Writes its passive voice ठीक है अब वो कह रहे हैं इसका passive voice बनाएं आप ठीक है तो इसका जो correct option होगा वो होगा option A ठीक है Next question है Who is the leader of the opposition in the Senate of Pakistan Senate of Pakistan में काईदे हजब इहतलाफ कौन है तो यहां correct option है B ठीक है शहजाद वसीम जी Next question है Complete series ठीक है यह series का question दिया हुआ है यहां पर correct option क्या है यहां पर तो यहां पर correct option है D ठीक है 15 इसका घजल के आखनी शेर जिसमें तहलूस ना हो उसे क्या कहते है जिसमें आखरी शेर में अगर तहलूस हो तो उसे मक्ता कहते है ठीक है option B कहते है लेकिन अगर तहलूस ना हो तो उसे आखरी शेर कहते है ठीक है He is quite good dash making painting ठीक है He is quite good dash making paintings तो यहाँ पर correct option है B He is quite good at making paintings ठीक है Next question है He did not dash a letter तो यहाँ पर correct option होगा A Right ठीक है Did के साथ first work की first form आती है ठीक है अगर आप लोगों ने टेंसिस नहीं देखे तो उसका लिंक में आपको ASF Test Preparation के नेम से जो कुमेंट में पिन किया हुआ कुमेंट है उसमें अगर आप जाएंगे प्ले लिस्ट में तो उसमें आपको टेंसिस की वीडियो मिल जाएंगी उससे आपके नंबर सिक्योर हो जाएंगे नेक्स्ट है यहाँ पर चूज कुरेक्ट स्पैलिंग ठीक है यहाँ पर उन्हें डिफरेंट वर्ड्स दिये हुए है इसमें से वो कहने है आप कुरेक्ट स्पैलिंग की चूज करें तो यहाँ पेशन्स की करने है patience के लिए जो correct spelling है वो option D होगा ठीक है next है synonym of feeling feeling का synonym बताएं ठीक है synonym किसे कहते हैं synonym वो जो मिलते जुलते इलफास होते हैं ठीक है feeling के लिए जो और alternative word यूज किया जा सकता है मुतबादी लफज इस्तमाल किया जा सकता है उसको कहेंगे कि ये इसका synonym है ठीक है feeling के लिए impression भी एक इसका synonym यूज किया जा सकता है तो option A ठीक है they said they were talking exercise ठीक है sorry they were taking exercise ठीक है तो यहाँ पर इसका हमने लेना है ये दिया हुआ है direct हमने इसका indirect लेना है तो यहाँ पर option B ठीक होगा set को tall में change करते हैं कॉमास को हटा के debt लगाते हैं ठीक है how many centimeters in 4.17 meters ठीक है 4.17 meters में कितने centimeter है ठीक है तो इसका correct answer होगा option B ठीक है इनसानी जिसम के किस अजू के चार चेंबर होते हैं ठीक है तो वो होता है दिल भावल नगर का पुराना नाम क्या था ठीक है तो यहाँ पर correct option होगा D ठीक है रुजान वाली next आजाते हैं हून को कौन सा अजू साफ करता है ठीक है तो यहाँ correct option है A गुर्दे ठीक है दूद में पानी की मिगदार कितने फीस्द होती है ठीक है correct option है C दूद में जो पानी की मिगदार है वो तकरीबन 80% तक होती है सबसे पहला निशाने है दूद किसको दिया गया ठीक है तो यहाँ पर correct answer है option A राजा मुहम्मद सर्वर गजल का आखरी शेर जिसमें शायर तहलुस बियान करता है उसे क्या कहते है तो यहाँ पर अभी मैंने आपको बताया था तो correct option क्या होगा option B ठीक है पाकिस्तान की पहली हतून fire pilot कौन थी तो correct option क्या है मर्यम मुखतार ठीक है option C correct है next आजें अर्दू to English translation मैं कल अपने कॉलिज जाऊंगा मैं की English आई हो गया ठीक है जाऊंगा यहां पर हो गया शेल ठीक है तो जाऊंगा अभी तो शेल भी आएगा ठीक है विजिटिंग वैसे भी अगर और करें तो सब कुछ सेम मतलब तीनों सेंटेंस वह सेम दिये हैं सिर्फ उसमें जो एक डिफरेंट है वह एक में है एड्मिटिंग एक में है एंट्रिंग एक में है विजिट ठीक है तो काल मैं अपने कॉलिज जाऊंगा इट्समीन वह डेली नहीं जाता ठीक है तो यहां पर कुरेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी ठीक है दे हैव बीन टेकिंग एक्सरसाइज सिंस मौर्निंग लफज इसलाम का दुरुस मुच्जाद है तो इसका दुरुस मुच्जाद क्या है कुफर ठीक है लफज मतवातर का हम मैनी लफज क्या है ठीक है तो इसे कहते हैं देखिए मतवातर कहते हैं लगातार करते रहना मुसलसल करते रहना तो सलसल से करते रहना ठीक है तो इस यहाँ पर जो आप्शन है वो डी ठीक है तमाम दुरूस्त है कौन सी कताब मुकदस और पाक नहीं कहला सकती ठीक है तो करेक्ट आप्शन है A ठीक है दिवाने गालिब ठीक है क्यूंके बाकी इंजील, जबूर और तुरैट ये तो मुकदस किताबे हैं पाक किताबे हैं ठीक है जो दिवाने गालिब है इसे आप मुकदस और पाक किताब नहीं कह सकते परक का मतलब है ठीक है परक का ऑप्शन B ठीक होगा पहचान चुथाई मिलियन से मुराद है ठीक है चुथाई मिलियन किसे कहते हैं ऑप्शन D अढ़ाई लाग हज्जों के लिहास से दुरूस्त लफ्ज मुन्तहिप कीजिए ठीक है तो ऑप्शन A जो है वो ठीक लिखा हुआ है ठीक है अलामती का वर्ड ऐसे ही लिखा जाता है नंकाना सहब किस शहर के करीब वाकियां है ठीक है तो यहाँ पर ऑप्शन है ऑप्शन A नंकाना सहब लहौर के करीब वाकियां है पाकिस्तान ने One Day Cricket World Cup कब जीता था ठीक है तो पाकिस्तान ने One Day Cricket World Cup कब जीता था जी इसका कुरेक्ट ऑप्शन है 1992 नेक्स्ट आजें पाकिस्तान का कौमी जानवर कौन सा है पाकिस्तान का कौमी जानवर मार और है 1550 मेगा बाइट्स में कितने गेगा बाइट्स होते हैं ठीक है तो कॉरेक्ट आप्शन है C 1.55 कम्प्यूटर किस जबान का लफज है कॉरेक्ट आप्शन है A लातीनी जबान का लफज है 1971 में 1971 में कौन सा बड़ा वाकिया पेश आया ठीक है तो यहाँ पर कॉरेक्ट आप्शन है बंगलादेश अलग मुल्क बन गया ठीक है जब पाकिस्तान की तकसीम हुई थी तो उस वकट पाकिस्तान और बंगलादेश एक ही कंट्री थे 1971 में बंगलादेश हम से अलग हो गया ठीक है और एक अलग मुल्क बन गया पाकिस्तान में कुल कितनी जबाने बोली जाती है जी तो कॉरेक्ट आंसर 27 तू 30 जबाने बोली जाती है ठीक है और यह सवाल इंपोर्टेंट है अक्सर कहीं न कहीं पेपर्स में ज़रूर आ जाता है जी मसीर ऐसी वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके आल नोटिफिकेशन को आउन कर लें वीडियो पसंद आई हो तो हमारी होसला अवज़ाई के लिए इसको ज़रूर लाइक कर दें अलाह आफिस